नमस्कार दोस्तों, आज हम 2019-20 के सैम्पल पेपर का अभ्यास करने वाले हैं। इस पेपर के द्वारा हम समझेंगे कि किस तरह से हमें स्टडी करना है, किस पर ध्यान देना है, कौन कौन सी चीज़ें हमें ज़रूरी है और जब हम क्वेश्चन आंसर करते हैं तो हमें क्या ध्यान में रखना है, इन सारे चीज़ों पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले उन्होंने कुछ सूचनाएँ दी है, वो हम समझ लेते हैं। इस पेपर में 11 पेजेस होते हैं, तो आपको देख लेना है वो 11 है या नहीं, और 18 क्वेश्चंस होते हैं, तो वो भी आपको देख लेना है कि सभी क्वेश्चंस है या नहीं है। और जब आप आंसर लिखोगे तो उससे पहले आपको क्वेश्चन नंबर डालना ज़रूरी है। और पेपर की शुरुआत में आपको 15 मिनट्स मिलते हैं, जिसमें वही काम करना है, लिखना नहीं है। ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आगे। खंड क, ये है अनसीन पैसेज। सबसे पहले आप प्रयत्न करके देखिए कि आपको कितने क्वेश्चंस के आंसर आते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए और हम क्या करेंगे, हर क्वेश्चन के स्टार्टिंग में ऐसे ही करना है, आपको पॉज करना है, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए, एक पदेन उत्तरत। एक पदेन मतलब वन वर्ड में आपको यह आंसर देना है। केवलम प्रश्न द्वयम, केवल दो ही, मतलब तीन दिए जाएंगे उसमें से आपको दो ही करना है, और जो आते हैं वही आपको लिखना है, उनके ही नंबर लिखना है। जो नहीं आता है उनका नंबर भी आंसर शीट पर नहीं लिखना है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, महर्षि ही दयानंद किम बलिदानम अकरोत्, मतलब महर्षि दयानंद ने कौन सा बलिदान किया, क्या बलिदान किया। तो उसका आंसर हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया है। तो जब भी आपको आंसर देना है तो आप क्या कीजिए, शब्द मैच कीजिए, उसके सिमिलर वर्ड आपको दिख रहे तो आंसर लिख देना है। जैसे आप देखोगे वो रेड कलर की लाइन देखिए, दयानंदो अपि सत्यस्य पालने वेद प्रचारे च स्वजीवनस्य बलिदानम अकरोत्। तो इस तरह से आपको मैच करना है और उसका आंसर है स्वजीवनस्य। दूसरा क्वेश्चन क्या है, कह नृपः सत्यस्य आश्रयं न अत्यजत, मतलब कौन से राजा ने सत्य का आश्रय नहीं छोड़ा। तो ये क्वेश्चन का मीनिंग है। यदि आपको क्वेश्चन का मीनिंग समझ में आता है तो आपको कोई डर नहीं है, और यदि क्वेश्चन का मीनिंग समझ में नहीं आता है तो आप सिमिलर वर्ड देखिए और आंसर लिखिए तो भी सही हो जाता है। तो उसका आंसर क्या है, देखो हमने ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है हरिश्चंद्र। तो आप वो देखिए, लाइन देखिए तो आपको पता चल जाएगा हम आंसर कैसे ढूंढते। नृप हरिश्चंद्र सत्यस्य आश्रयं न अत्यजत, देखिए सिमिलर वर्ड मिल रहे तो उसका आंसर हमें मिल गया हरिश्चंद्र। उसके बाद क्या है थर्ड, कह आजीवनम वने वने अभ्रमत, मतलब कौन पूरे जीवन भर जंगल में घूमता ही रहा, कौन था वो, महाराणा प्रताप। कौन सा राजा थे वो, महाराणा प्रताप। तो देखिए आप वो लाइन देखिए, आजीवनम वने वने अभ्रमत, इस तरह से। तो आपको ध्यान में रखना है, सिमिलर वर्ड देखिए और आप आंसर लिखिए है महाराणा प्रताप, ये उसका आंसर है। तो आप देख रहे होंगे जैसे अ एक पदेन उत्तर, और उसके बाद क्या है, केवलम प्रश्नद्वयम, और उसके बाद क्या है, निर्देश स्पष्टात्मक पदम अवबोधनात्मक प्रश्न। उसके बाद ब मतलब क्वेश्चन नंबर 2, पूर्ण वाक्येन लिखत केवलम प्रश्नद्वयम, केवल दो ही क्वेश्चन करना है, मतलब तीन दिए, तीन में से दो ही करना है और एक क्वेश्चन 2 मार्क के लिए, इसलिए ये करना है, ये छोड़ना नहीं है।
क्वेश्चन 1, दृढ़ प्रतिज्ञा जनानां कृते किं सर्वप्रमुखं भवति? मतलब जिनकी प्रतिज्ञा दृढ़ होती है उनके लिए सबसे मुख्य क्या होता है? तो उसका आंसर क्या है, हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया, आप देख सकते हो। और यदि आपको आंसर ढूंढना है तो सिमिलर वर्ड देखिए, आंसर आपको मिल जाएगा। हर जगह पर आप यही ट्रिक यूज कर सकते हो। तो देखिए, ये जनाः दृढ़ प्रतिज्ञा भवन्ति, देखो दृढ़ प्रतिज्ञा दृढ़ प्रतिज्ञा मतलब क्वेश्चन का शब्द उस आंसर में आ रहा है। भवन्ति तेषां कृते तेषां व्रतमेव सर्वप्रमुखं भवति, देखो ये भी शब्द आया। तो ऐसे आपको मैच करना है और वो आंसर लिख देना है। तो उनका व्रत ही सबसे मुख्य होता है, ऐसा कहने का तात्पर्य है। सेकेंड, अद्यापि किम मानवान सत्याचरणं प्रति प्रेरयन्ति, आज भी मनुष्य के लिए क्या सच के आचरण के लिए प्रेरित करता है? तो उसका आंसर देखिए हमने ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है। अद्यापि तेषां चरण चिन्हानि मानवान सत्याचरणं प्रति प्रेरयन्ति, उनके चरण चिन्ह मनुष्य को सत्याचरण के लिए प्रेरित करते हैं, ऐसा उसका आंसर है। उनके चरण चिन्ह, देखो तेषाम उनके, मगर हमेशा ध्यान में रखना है जब भी आपको आंसर लिखना होता है तो आप सर्वनाम का यूज़ मत कीजिए। और तेषाम किसके लिए यूज़ किया गया है? महापुरुषों के लिए। यदि आप फर्स्ट लाइन, उसकी पहली लाइन आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। देखो यहाँ मिल रहा है, मतलब सेकेंड लास्ट लाइन में, एवं एवं पुण्य भूमि भारते अनेक ईदृशाः महापुरुषाः, मतलब ये जो तेषाम है ये महापुरुषों के लिए यूज़ किया गया है। तो इसीलिए ऐसी जगह पर क्या करना है, तेषाम को हटाना है और उसकी जगह पर वो महापुरुष शब्द लिखना है। अद्यापि महापुरुषाणाम चरण चिन्हानि, इस तरह से वो आंसर लिखना है, तो आपको यहाँ पूरे मार्क मिलेंगे इस तरह से। तीसरा क्वेश्चन, के महाराणा प्रतापम पराधीनम जीवनम जीवितुम अकथयन, मतलब किन्होंने महाराणा प्रताप को पराधीन जीवन जीने के लिए कहा? तो इसका आंसर हमने पर्पल कलर से हाईलाइट किया गया है। महाराणा प्रतापस्य पत्नी पुत्रौ च तस्मै पराधीनम जीवनम जीवितुम अकथयन, तो महाराणा प्रताप की जो पत्नी है और पुत्र है उन्होंने उसे पराधीन जीवन जीने के लिए कहा। क्वेश्चन अस्य अनुच्छेदस्य कृते उपयुक्तं शीर्षकं संस्कृतेन लिखत। आपको यहाँ सही एक टाइटल लिखना है, वो एक मार्क के लिए। तो टाइटल कैसे लिखना है, यदि आपको मीनिंग समझ में आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो आपको जो मीनिंग समझ में आ रहा है उस हिसाब से एक आपको टाइटल देना है। मगर यदि मीनिंग समझ में नहीं आ रहा तो क्या करना है, जो शब्द पैराग्राफ में बार बार यूज़ किया गया है आप उसका टाइटल के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये ट्रिक है, मगर यदि आपको मीनिंग समझ में आ रहा है तो मीनिंग के हिसाब से आप अच्छा एक टाइटल दीजिए। जैसे हमने यहाँ दिया है महापुरुषाः, क्योंकि इस पैराग्राफ में महापुरुषों के बारे में वर्णन किया गया है, चर्चा की गई है, इसलिए हमने उसे महापुरुषा ऐसा टाइटल दिया है। क्वेश्चन 3 the यथा निर्देशम उत्तरत। तो चलिए सबसे पहले आप करके देखिए, उसके बाद हम एक्सप्लेन करेंगे। वीडियो को पॉज कीजिए।
केवलम प्रश्नत्रयम, तो केवल तीन ही करना है। तो जैसे यहाँ दिया है क्वेश्चन 1, अकरोत् इत्यस्याः क्रियायाः कर्तृपदं किम, मतलब अकरोत् इस क्रियापद का कर्ता क्या है। कर्तृपद मतलब कर्ता, सब्जेक्ट, जो क्रिया करता है उसे कर्ता कहते हैं। और सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है तो कर्ता हमेशा प्रथम विभक्ति में होता है। तो देखिए ऑप्शन में महर्षि दयानंद, महाराणा हरिश्चंद्र, तो ये तीनों भी प्रथम विभक्ति में तो गड़बड़ है। तो अभी क्या करें, तो उसके लिए सबसे पहले हम अकरोत् क्रियापद ढूंढेंगे वो कहाँ है। तो देखिए हमने यहाँ रेड कलर से हाईलाइट किया गया है अकरोत्, और उसका कर्ता कहाँ है, महर्षि ही दयानंद। उसकी पहली लाइन में हमने उसे भी रेड कलर से हाईलाइट किया गया है। तो इस तरह से आपको कर्ता ढूंढना है। ओके, और दूसरी बात, क्रियापद यदि एक वचन में तो कर्ता भी एक वचन में रहता है, तो आपको उस तरह से भी ध्यान रखना है। उसके बाद क्वेश्चन 2, नृपः हरिश्चंद्रः अनयोः पदयोः विशेषणं किम। तो यहाँ आपको नृपः हरिश्चंद्र अनयोः पदयोः का आपको मीनिंग पता होना चाहिए। अनयोः पदयोः का अर्थ होता है इन दो पदों में, इन दो शब्दों में। इन दो शब्दों मतलब कौन से दो शब्द, एक नृपः और दूसरा हरिश्चंद्र। इन दो शब्दों में विशेषण किम, विशेषण क्या है। कभी कभी आपको विशेष्य भी पूछा जाता है, तो यहाँ विशेषण पूछा है तो आपको वही बताना है। तो विशेषण क्या है, नृपः, नृपः हरिश्चंद्र। और विशेषण कैसे पहचानते हैं, तो जो विशेषता बताता है उसे कहते हैं विशेषण। नृपः हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र कैसा है, तो राजा है, तो राजा उसका विशेषण हुआ। और दूसरा एक सिंपल, मतलब मैं एक आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूँ कि विशेषण और विशेष्य कैसे पहचाने। जो शब्द पहले होता है वो होता है विशेषण, और जो शब्द बाद में होता है वो होता है विशेष्य। तो देखिए यहाँ नृप हरिश्चंद्र, तो नृप पहले है तो वह विशेषण, और बाद में जो हरिश्चंद्र है वो हुआ विशेष्य। तो एक आसान ट्रिक है, मगर 80% काम कर लेते हैं, तो आपको लगभग इससे काम हो जाता है। और ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे बहुत रेयर केसेस होते हैं कि जहाँ विशेषण कई एक जगह पर है, विशेष्य दूसरे कई जगह पर है। ज़्यादातर ऐसे होते हैं कि आसपास ही रहते। तो यदि आपको मीनिंग समझ में नहीं आ रहा तो आप ऐसा दिमाग लगा कर कर सकते हो कि विशेषण पहले होता है और विशेष्य बाद में होता है, मगर ये 80% 20% की गारंटी मैं नहीं देख सकता, उसके लिए आपको मीनिंग पर ही ध्यान देना है। ओके, क्वेश्चन 3, पत्नी इत्यस्य पदस्य कः पर्यायः अत्र आगतः। पत्नी के लिए कौन सा पर्याय पद, पर्याय पद मतलब सिमिलर वर्ड कौन सा आया है, तो उसको हमने ब्लू कलर से हाईलाइट किया गया है। भार्याम, भार्याम पैराग्राफ में भी देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। इसके लिए आपको थोड़ा सा मीनिंग पर ध्यान देना है। ओके, और चैप्टर पढ़ते रहना तो आपको ये आसानी हो जाती है। क्वेश्चन 4, अनुच्छेदे मिथ्याया पदस्य कः विपर्ययः। विपर्यय मतलब अपोजिट वर्ड, तो आपको अपोजिट वर्ड ढूंढना है, विरुद्धार्थी शब्द ढूंढना है। तो मिथ्या मतलब झूठ, तो झूठ के लिए सत्य ऐसा शब्द है, तो उसका आंसर है सत्यस्य। ओके, इस तरह से। उसके बाद एक खंड ख, खंड ख में सेकंड क्वेश्चन वो है पत्र, लेटर है।
तो यदि लेटर में आपको आउट ऑफ मार्क लाना है तो आपको बहुत प्रैक्टिस करना है, बहुत सारे पत्रों को मीनिंग के साथ प्रैक्टिस करना है, तभी आप इसमें आउट ऑफ मार्क ला सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन का मीनिंग समझना है, उसके बाद मंजूषा का मीनिंग, और उसके बाद आपको वो पत्र पूरा करना है। इसके ऊपर हमने वीडियो बनाया अलग से, स्पष्टीकरण मतलब एक्सप्लेन किया अच्छी तरह से, उसकी लिंक हम नीचे दे रहे हैं, आप वो देख लीजिए। अभी जस्ट मैं आपको मीनिंग के साथ यहाँ पढ़ने वाला हूँ। स्वमित्रम् एकादश कक्षायां संस्कृतं पठितुं प्रेरयितुं लिखिते पत्रे रिक्तस्थानानि पूरयित्वा पत्रं च पुनः उत्तरपुस्तिकायां लिखतु। तो आपको यहाँ एक बात ध्यान में रखना है कि आपको यह पत्र पूरा लिखना है, क्योंकि वो बता रहे पुनः लिखतु, वापस लिखो और पूरा लिखो, ऐसा उन्होंने कहा है, तो आपको उसी तरह से करना है। ओके, और क्वेश्चन का मीनिंग क्या है कि आपको अपने दोस्त के लिए पत्र लिखना है और उसने एकादश कक्षा मतलब 11th class में उसे sanskrit पढ़ने के लिए आप प्रेरित कर रहे हो और उसके लिए आपको पत्र लिखना है। छात्रावास, ओके, छात्रावास मतलब हॉस्टल। देहरादूनतः, तह, जब भी तह आता है तो समझ लेना वो एड्रेस है और वो हमेशा ऊपर ही रहेगा। दिनांक आप कोई भी डाल सकते हो, जिस दिन का पेपर है उस दिन के भी डेट डाल सकते हो। प्रिय आदित्य, प्यारे आदित्य, नमो नमः, नमस्कार। अत्र कुशलम तत्रास्तु, और ये सेंटेंस काफ़ी बार आते रहता है, यहाँ कुशल है वहाँ भी हो, मतलब यहाँ ठीक ठाक है वहाँ भी ठीक ठाक हो, ऐसी मैं कामना करता हूँ। तव पत्रेण ज्ञातम, तेरे पत्र से ज्ञातम पता चला, यत् कि त्वम एकादश कक्षायां sanskrit भाषां पठितुम् इच्छसि, तू एकादश कक्षायां मतलब 11th class में sanskrit भाषा पढ़ना चाहता है। एतद् ज्ञात्वा अहम अति प्रसन्नः अभवम्, यह जानकर मैं बहुत ही प्रसन्न हुआ। यतः क्योंकि संस्कृतं पठित्वा sanskrit पढ़कर वयं स्वदेशस्य गौरवम् अनुभवितुं शक्नुमः, हम सब अपने देश के गौरव अनुभव कर सकते हैं। इयं देव भाषा, यह जो देव भाषा है, विश्वस्य सर्वासु भाषासु प्राचीनतमा वैज्ञानिकी च अस्ति, ये सबसे पुरानी भाषा है और वैज्ञानिक साइंटिफिक है। विश्वस्य अनेकासु भाषासु, और विश्व के अनेक भाषाओं में, भारतीय भाषासु च, और भारतीय भाषाओं में संस्कृतस्य शब्दाः प्राप्यन्ते, sanskrit भाषा के शब्द मिलते ही है। किम त्वं जानासि यत्, क्या तू जानता है, यत् कि वेदाः रामायणं महाभारतम उपनिषदः पंचतंत्र हितोपदेशादयः ग्रंथाः संस्कृते एव लिखिताः सन्ति। ये जो वेद, रामायण, महाभारत, उपनिषद, पंचतंत्र, ये जो ग्रंथ है, ये जो किताबें हैं, ये sanskrit भाषा में ही लिखे हैं। अतः इसलिए तो मतलब तू सर्वैः विषयैः सह, सभी विषयों के साथ, सभी सब्जेक्ट के साथ संस्कृतम अपि sanskrit भी परिश्रमेण पठ, sanskrit की परिश्रम के साथ स्टडी कर। अवकाशेषु छुट्टियों में, मम गृहम आगच्छ मेरे घर आओ। माता पितृभ्यः मम प्रणामान कथय, माता पिता को मेरे प्रणाम बताओ। तव मित्रम तेरा मित्र वैभव, वैभव है। तो इस पत्र का हमने काफ़ी डिस्कशन एक अलग वीडियो बनाकर किया, इसलिए हमने यहाँ स्पीड में बताया है। उसके बाद क्वेश्चन 3, यहाँ आपको चित्र वर्णन करना है, मतलब 5 सेंटेंस बनाना है। मगर मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप केवल 5 सेंटेंस मत बनाइए, 5 से ज़्यादा बनाइए, 6 7 8। ऐसा क्यों? तो यही एक ऐसा क्वेश्चन है जहाँ आपको एक चांस है, आप 7-8 सेंटेंस बनाइए और उसमें से आपको 5 मार्क मिल जाएंगे, मतलब 1-2 गलत भी हो जाएंगे तो आपके 5 मार्क सेफ रहेंगे, इसलिए आप ऐसा कीजिए। और ये चांस सिर्फ ऐसा जो मौका है बस इसी क्वेश्चन में, बाकी किसी क्वेश्चन में आपको ऐसा चांस नहीं है। ओके, ध्यान में रखना है। तो आप 5 सेंटेंस बनाकर देखिए, हमने भी बनाए हैं। और चित्र वर्णन कैसे करना चाहिए उस पर लगभग हमने 2 वीडियो बनाए हैं, आप चित्र वर्णन प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, आपको वहाँ ठीक तरह से पता चल जाएगा। पहला सेंटेंस, इदम चित्रम महाहट्टस्य अस्ति, मतलब यह चित्र मंडी का है। दूसरा, शाक विक्रेता जनान आकारयति, शाक विक्रेता मतलब जो सब्जियां बेचने वाले वो लोगों को बुला रहे हैं, पुकार रहे हैं। तीसरा सेंटेंस, शाक विक्रेतारः गृञ्जनम पलाण्डुम आलुकम कदलीफलम विक्रीणन्ति, मतलब ये सब बेच रहे हैं। अत्र कोलाहल भवति, चौथा सेंटेंस, यहाँ कोलाहल हो रहा है, आवाज़ हो रहा है, शोर हो रहा है। पांचवा सेंटेंस, एक कुक्कुरः अपि अस्ति, एक कुत्ता भी है। तो अब ऐसे आप अलग अलग सेंटेंस बना सकते हो, छोटे सेंटेंस बनाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर बनाओ। क्वेश्चन नंबर 4, यहाँ आपको sanskrit में अनुवाद करना है। केवलम वाक्य पंचकम, मतलब केवल 5 ही करना है, 7 दिए 7 में से 5 करना है, जो आते वही करना है, जो नहीं आते उनका नंबर भी आंसर शीट पर नहीं लिखना है। तो आप क्या कीजिए, इन 7 सेंटेंस का अनुवाद कीजिए, करके देखिए, उसके बाद मैं उसका एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए हर एक का अभी अनुवाद में बताने वाला हूँ। इसके ऊपर हमने डिटेल में एक वीडियो बनाया है, उसकी लिंक हमने नीचे दी है, आप वो देख सकते हो। माता खाना पकाती है, तो यहाँ माता करता है, इसलिए उसमें प्रथम विभक्ति, माता भोजनम पचती, इस तरह से। सेकेंड, हम सब sanskrit पढ़ते हैं, वयम संस्कृतम पठामः। तीसरा सेंटेंस, कल विद्यालय का अवकाश रहेगा, श्वः विद्यालयस्य अवकाशः भविष्यति। चौथा सेंटेंस, कल तुम कहाँ थे, यह त्वं कुत्र आसीः। पांचवा सेंटेंस, तुम सब कलम से लिखो, यूयम कलमेन लिखत। क्वेश्चन नंबर 6, बच्चा कुत्ते से डरता है, बालक शुनकात् बिभेति। सेवंत, क्या मैं अंदर आऊँ, किम अहम अंतः आगच्छामि। तो आपको क्या करना है, यदि आपको इनको समझना है कि किस तरह से अनुवाद करना है, तो हमने नीचे लिंक दी है, उसमें डिटेल में समझाया है, आप वो देख सकते हो।
अब हम खंड ग समझ लेते हैं। ये 25 मार्क्स का खंड ग होता है। तो पहला क्वेश्चन उसमें मतलब जो 5 नंबर का है वो, तो वहाँ है संधि। केवलम प्रश्न चतुष्टय, मतलब आपको 5 दिए हैं, उनमें से आपको 4 ही करना है। तो पहला है धूमम मुंचति, ये है अनुस्वार संधि। तो अनुस्वार संधि का नियम क्या होता है, यदि म के बाद मतलब हलंत म के बाद कोई भी व्यंजन है तो म को अनुस्वार होता है। तो इन्होंने संधि करके दिए, हमें उसका विच्छेद करना है, तो क्या होगा, धूमम मुंचति। दूसरा क्या है, युवयोः जननी, तो ये विसर्ग संधि का नियम है। यदि अ आ भिन्न स्वर के बाद कोई भी विसर्ग है और उसके बाद कोई भी तृतीय चतुर्थ पंचम ह य वरल है तो विसर्ग का क्या बन जाता है, र बन जाता है, और स्वर भी आगे हो तो। संधि के ऊपर हमने काफ़ी वीडियो बनाए, आप देख सकते हो। उसके बाद गावश्च, तो इसका विच्छेद कैसा है, गावह प्लस च। तो देखिए विसर्ग के बाद यदि श च छ है तो उस विसर्ग को श बन जाता है। उसके बाद है भवेत प्लस यदि, तो ये जश्तो संधि है। तो नियम क्या है, यदि त के बाद मतलब वर्ग के प्रथम अक्षर के बाद तृतीय चतुर्थ या ह य वर या कोई भी स्वर है तो उस प्रथम वर्ण को क्या बन जाता है, तृतीय वर्ण। तो देखिए यहाँ त है, भवेत प्लस यदि, तो देखिए त को क्या बन गया, द बन गया, क्योंकि तृतीय त थ द ये तीसरा है, तो ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद है राज्ञः विरुद्धः, तो यहाँ ये विसर्ग संधि का ही नियम है, राज्ञो विरुद्धः, ऐसी विसर्ग संधि हो जाती है। आप संधि के नियम देख लीजिए, हमने विसर्ग संधि के काफ़ी वीडियो बनाए, आप वो देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 6, ये समास है, आपको या तो विग्रह करना है या तो समास करना है। समास करना मतलब क्या है, दो शब्दों को जोड़ना, और जब आप दो शब्दों को जोड़ोगे तो बीच वाली विभक्ति हटाना है और शब्द सिर्फ जोड़ देना है, इसलिए समास करना बहुत आसान होता है। बस आपको ध्यान में रखना है कि बीच वाली विभक्ति हटाना है और मूल शब्द जोड़ना है। समास के भी हमने काफ़ी वीडियो बनाए, आप वो देख सकते हो। तो हमें यहाँ विग्रह करना है या तो समास करना है। समास करना है और विग्रह करना है मतलब हमें मन से कुछ नहीं करना है, वहाँ उन्होंने 3 ऑप्शन दिए हैं, उसमें से जो सही है वो हमें चुनना है। ओके, बहुत आसान होता है। तो चलिए, तो सबसे पहले आप करके देखिए, उसके बाद हम एक्सप्लेन करते हैं। तो पहला है वाष्पयानमाला, तो उसका कौन सा समास है, तो उसका ग, वाष्पयानानाम माला, ये षष्ठी तत्पुरुष समास है। अभी हमने षष्ठी तत्पुरुष ये कैसे पहचाना, तो उसके लिए मीनिंग पर ध्यान देना है, और ज़्यादातर चैप्टर से ही समास आते हैं, तो इसलिए आपको चैप्टर में जो समास है उस पर आपको स्टडी करना है, उन्हें रिवाइज करना है, तो ही आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है। देखो यार, वाष्पयानानाम माला मतलब बाष्पयानों की माला, तो का के की आया है इसलिए वो षष्ठी, इसलिए हमने षष्ठी तत्पुरुष समास या विग्रह किया है।
उसके बाद क्या है, प्रतिवचनम। तो ध्यान में रखना है, प्रति मतलब अव्ययीभाव समास है, और प्रति जब आएगा तो शब्द दो बार पूछा जाएगा, दो बार आपको लिखना है। जैसे देखो वचनम वचनम प्रति प्रतिवचनम, या तो आपको ऐसे भी आ सकता है वचनम वचनम, तो भी उसका आंसर क्या होगा, प्रतिवचनम। या तो फिर वचनम वचनम इति ऐसा रहेगा तो भी आपको क्या करना है, प्रतिवचनम। इस तरह से ये ध्यान में रखना है। क्वेश्चन 3 उसमें है राजपुत्र, तो ये समास है, हमें उसका विग्रह करना है। विग्रह करते समय हमें मीनिंग यदि पता रहेगा तो बिल्कुल गलती नहीं होगी। और षष्ठी तत्पुरुष समास बहुत बार यूज होता है। राजपुत्र, तो राजपुत्र का विग्रह क्या है, तो राजा का पुत्र, ऐसा हिंदी में है। राजा का आया है मतलब षष्ठी है, का के की, तो विग्रह करते समय में भी हम राज शब्द में षष्ठी करेंगे तो राज्ञः, क्योंकि ये राजन शब्द है और ज़्यादातर षष्ठी तत्पुरुष आता है, तो आप क्या कीजिए उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। देखिए हमने पहले ही क्वेश्चन में वाष्पयानमाला यहाँ भी षष्ठी तत्पुरुष ही किया है और राजपुत्र यहाँ भी षष्ठी, तो ज़्यादातर इसी के एग्जाम्पल आते हैं, तो आपको उस पर ध्यान देना है। यदि काके की का मीनिंग है तो समझ लेना है वहाँ षष्ठी का विग्रह करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4, व्याघ्र चित्रकौ, ये द्वंद्व समास का उदाहरण है। अब ये कैसे पहचानोगे कि ये द्वंद्व समास है? बहुत सिंपल, जिस समास में जितने शब्द रहेंगे यदि उसका उतने ही वचन होंगे तो समझ लेना है वो द्वंद्व समास है। जैसे व्याघ्र चित्रकौ, तो व्याघ्र चित्रकौ, व्याघ्र और चित्रक दो शब्द है, इसलिए हुआ ये द्वंद्व समास। ऊपर देखिए थर्ड वाले में राजपुत्र, इसमें दो शब्द है, एक राजपुत्र मगर यहाँ एक ही वचन हुआ, इसका मतलब ये द्वंद्व समास नहीं है। तो एक आसान तरीका है जिससे आप पहचान सकते हो। एक समाहार द्वंद्व भी है तो उसके नियम अलग है। और व्याघ्र चित्र को मतलब व्याघ्र चित्रकः च। अभी देखिए इन्होंने जो आंसर दिया है व्याघ्र चित्रक च, तो यहाँ उन्होंने एक ही ऐड किया है तो चलता है। आप ऐसे भी कर सकते हो व्याघ्र च चित्रक च, और या तो फिर व्याघ्र चित्रक च, इस तरह से ध्यान में रखना है। अभी यहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, जैसे फर्स्ट देखो उसका ऑप्शन व्याघ्र चित्रक च, तो ये उसका आंसर क्यों नहीं हुआ? तो सिंपल है, देखो व्याघ्र का एक वचन, व्याघ्र मतलब टाइगर, और चित्रकौ चीता, तो चित्रकौ मतलब दो, चित्रको द्विवचन है दो, और टाइगर एक और चित्रक मतलब चीता दो, कितने हुए? तीन हुए। तो इसका मतलब यह बहुवचन होना चाहिए, मगर द्विवचन है, इसका मतलब है टाइगर एक है और चीता भी एक है, इसलिए वो लास्ट वाला सही है, व्याघ्र चित्रकः च। अभी ख वाला देखिए, व्याघ्र चित्रकौ च, देखिए द्विवचन द्विवचन, तो ये बहुवचन हो रहा है, तो यहाँ भी ये गलत हुआ। तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है। बाद पांचवा क्वेश्चन, निर्गताः गुणाः यस्मात् सह, तो ये बहुव्रीहि समास है। अभी बहुव्रीहि समास कैसे पहचाना, तो ध्यान में रखना, यस्मात् सह, यस्य सह, यस्मै सह, यदि इस तरह का विग्रह है तो समझ लेना है वो बहुव्रीहि समास है। और बहुव्रीहि समास या कोई भी समास जब आप करोगे तो सिंपल है, बीच वाली विभक्ति हटाओ और जोड़ दो। जैसे निर्गताः गुणाः का समास कैसे होगा, निर्गत गुणाः, मगर हमने यहाँ आंसर क्या किया है, निर्गुणः। तो ऐसा क्यों किया है, तो देखिए यस्मात् सह, सह का वचन क्या है, एक वचन है, इसका मतलब है ये जो समास बनेगा तो ये एक वचन रहेगा, निर्गुणः। तो ध्यान में रखना है बहुव्रीहि समास में जो तत्सर्वनाम है, अभी ये जो सह है ये भी तत्सर्वनाम पुल्लिंग एक वचन है, तो उसके ऊपर इसका वचन डिसाइड होगा, लिंग डिसाइड होगा। ओके, ध्यान में रखना है। यदि यहाँ सह है तो इसका मतलब ये पुल्लिंग एक वचन हमें लिखना है, तो इसलिए वो निर्गुण। अभी देखिए निर्गता शब्द है और उसका बचा है निर्गुण, निर निर ऐसा बचा है तो ऐसा कैसे है? तो हमेशा ऐसे ही होता है, मतलब जब उपसर्ग लगता है तो इस तरह से ही लगता है। आप यहाँ दूसरा ऑप्शन देखिए निर्गत गुणाः, तो ये भी हो सकता है, मगर क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आपको ध्यान में रखना है जब भी बहुव्रीहि समास का विग्रह रहेगा एंड में कौन सा वचन है, जैसे यहाँ सह मतलब एक वचन है, इसलिए ये नहीं हो पाएगा। यदि निर्गत गुण ऐसे होता तो वो भी सही होता, क्योंकि ऐसा भी ऑप्शन में आता है। तो आपको ध्यान में रखना है जब भी आप समास करोगे तो सह पर ध्यान देना है, मतलब तत्सर्वनाम के ऊपर ध्यान देना है, उसका वचन क्या है, उसका लिंग क्या है, और उसी के हिसाब से आपको करना है। और ऐसे एक ही एग्जाम्पल है निर्गुण। ओके, तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 7, इसमें आपको प्रकृति प्रत्यय जोड़ना है या तो अलग करना है। तो पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं बताता हूँ। तो पहला क्वेश्चन है बुद्धिमती पुत्र द्वयोपेता पितुर्गृहं प्रति चलिता। बुद्धिमती, अभी यहाँ हमें प्रकृति प्रत्यय पहचानना है, मतलब शब्द और प्रत्यय पहचानना है। और हमेशा ध्यान में रखना है जब भी आप शब्द और प्रत्यय बताओगे तो आपको मूल शब्द बताना है और मूल प्रत्यय बताना है। ओके, तो मूल शब्द क्या है, बुद्धिमत, ऐसा है मतु प्रत्यय का मत, बुद्धिमत, और प्रत्यय क्या है, गिप प्रत्यय है। तो देखिए यहाँ बुद्धिमान, फर्स्ट वाला ऑप्शन क्या है, बुद्धिमान, ये तो प्रथम विभक्ति एक वचन है तो ऐसे नहीं बताते, मूल शब्द बताना होता है। और दूसरा देखिए बुद्धिमत प्लस टाप, एक्चुअली बुद्धिमती में तो टाप प्रत्यय है ही नहीं, क्योंकि गिप का ई बचता है और टाप का आ बचता है, तो उसमें अलग सा होता है सब कुछ, इसलिए यहाँ यही सही है, बुद्धिमत प्लस गिप। उसके बाद है सेकेंड, जननी तुल्य वत्सला। देखिए वत्सला तो एन में क्या है, आ है, तो इसका मतलब है टाप प्रत्यय है। और जो हमारे प्रत्यय चार पांच ही प्रत्यय, वो आप अच्छी तरह से याद कर रखिए कि कहाँ हलंत है, कौन से प्रत्यय में हलंत है, कौन से प्रत्यय में नहीं है, तो आपको आसानी हो जाती है। वत्सल प्लस टाप, पहला उसका आंसर सही है, बाकी तो गलत है क्योंकि वत्सल प्लस गिप ये तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि गिप तो यही लगता है। वत्सल प्लस टाप, देखिए यहाँ उन्होंने वत्सल प्रथम विभक्ति एक वचन में दिया है, तो हमारा नियम क्या है, मूल शब्द वत्सल, ये मूल शब्द है और टाप प्रत्यय। ओके, इस तरह से आपको करना है।
उसके बाद क्वेश्चन 3, सर्वेषां मत कृते महत्वम विद्यते। तो यहाँ भी आपको प्रकृति प्रत्यय पहचानना है। तो मूल शब्द क्या है महत्वम का? महत, ऐसा मूल शब्द है जो हमारा सेकंड ऑप्शन सही है, महत। और प्रत्यय क्या है? त्व। ध्यान में रखना, इसमें बच्चे अक्सर गलती करते हैं, त्व प्रत्यय है, त्वम नहीं है, और इसमें बच्चे गड़बड़ कर देते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 4, श्रम क्लम पिपासोष्ण शीतादीनाम सहिष्णु प्लस तल। प्रत्यय क्या है? तल है। तल का क्या बचता है? ता बचता है। तो सहिष्णुता, सहिष्णुता ये आंसर हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर 5, विद्वांसः एव लोकेस्मिन् चक्षुष प्लस मतु प्रकीर्तितः। तो यहाँ हमें जोड़ना है, मगर जोड़ते समय हमें ध्यान में रखना है कि उसका कौन सा वचन लिखना है। तो वो कैसे डिसाइड होगा, कर्ता कौन है? विद्वांसः, तो ये बहुवचन है, मतलब ये जो प्रत्यय है, ये प्रत्यय वाला शब्द किसका विशेषण बनने जा रहा है, तो उसके हिसाब से उसका वचन रहेगा। चक्षुष्मन्तः ऐसा उसका आंसर रहेगा, मतलब आंखें वाले, तो मतलब आंखों वाले, ऐसा उसका मीनिंग रहेगा। तो चक्षुष प्लस मतुप, तो मतुप को मत बन जाता है, तो चक्षुष्मन्तः ऐसा हमने बहुवचन किया, क्योंकि भगवान भगवन्तौ भगवन्तः, उस तरह से चक्षुष्मन्तः, तो विद्वांस बहुवचन है, इसलिए चक्षुष्मन्तः भी बहुवचन है। तो आपको इस तरह से भी ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 8, आपको यहाँ वाच्य परिवर्तनम मतलब कर्तरी कर्मणि करना है। ये सबसे आसान क्वेश्चन होता है, बस यदि आपको मीनिंग समझ में आता है तो आप आसानी से कर सकते हो। तो यहाँ आपको ध्यान में रखना है संवादम पुनः लिखत, मतलब आपको ये पूरा वापस लिखना है और जो आप फिल करोगे उसके नीचे अंडरलाइन करना है। तो पहला साक्षी, तो देखिए पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ। साक्षी किम त्वं पुस्तकस्य पदानुशीलनीम अपि पश्यसि, मतलब साक्षी क्या तू, साक्षी कहती है क्या तू, तो मतलब तू पुस्तक की जो अनुक्रमणिका है, इंडेक्स है, क्या वो भी देखती है? संस्कृति कहती है आम हाँ मया पदानुशीलनी अपि दृश्यते। तो देखिए सबसे पहले हमने पहले त्वम क्यों किया, क्योंकि पश्यसि क्रियापद पश्यसि मतलब मध्यम पुरुष है, ध्यान रखना है जब भी मध्यम पुरुष रहेगा, अभी पश्यसि मध्यम पुरुष है, और जब भी मध्यम पुरुष रहेगा किसी भी लकार का, तो आपको वहाँ त्वम युवाम यूयम आना चाहिए, मतलब वहाँ आपको ये यूज़ करना है। और उसके बाद जैसे सेकंड में मया है इसलिए दृश्यते, मतलब यदि तृतीया विभक्ति है तो समझ लेना है वो कर्मणि प्रयोग है, मतलब कर्ता में यदि तृतीया है तो समझ लेना है वो कर्मणि प्रयोग है। दृश्यते तो ये कर्मणि का रूप हमने वहाँ मतलब क्रियापद लिख दिया। उसके बाद साक्षी कहती है किम अधुना त्वया शब्द रूपाणि लिख्यन्ते, क्या तू अब मतलब तेरे द्वारा अब शब्द रूप लिखे जाते हैं, ऐसा उसका मीनिंग होता है। तो लिख्यन्ते, ओके, इसलिए त्वया आया, तो उस तरह से तो फिलिंग the blanks में हमने शब्द रूपानी ऐसा लिखा है, तो मीनिंग के हिसाब से हम यहाँ कर रहे हैं। उसके बाद संस्कृति कहती है आम हाँ, अहम अधुना शब्द रूपानी लिखामी, मैं अब शब्द रूपानी मतलब शब्द रूप लिख रही हूँ। तब साक्षी कहती है उत्तमम, हाँ अच्छा है, स्मरणम अपि करोतु, याद भी करो। तो आपको यहाँ क्या करना है, मीनिंग समझकर काम करना है, तभी आपको यहाँ अच्छे मार्क मिल सकते हैं। तो इसके लिए ही एक अथवा मतलब और आता है, यहाँ 5 सेंटेंस दिए हैं, उसमें से 3 ही करना है और जो आते वही करना है। और हमने वाच्य परिवर्तन के ऊपर भी एक वीडियो बनाया, आप वो देख सकते हो। वैसे हमने हर एक टॉपिक पर वीडियो बनाए, आप वो ग्रामर के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलिए आप करके देखिए, उसके बाद मैं हर एक का आंसर बताता हूँ। तो चलिए पहला अब आंजनेय गीतम लिखति, तो ये कर्तरी प्रयोग है। और कर्तरी कैसे पहचाना, कर्ता में यदि प्रथमा है तो कर्तरी है, और कर्ता में यदि तृतीया है तो वो कर्मणि है, इस तरह से। तो आंजनेय, इसकी तृतीया क्या होगी, आंजनेयेन गीतम लिख्यते, ऐसा वो पूरा सेंटेंस बन जाता है। मया कार्याणि क्रियन्ते, तो मया तो उसकी प्रथमा क्या होगी, अहम, और कार्याणि उसी कार्याणि रहेगा, कार्याणि क्रियन्ते तो करोमि, क्योंकि अहम इसलिए करोमि। ओके, उसके बाद ग, यूयम फलानि नयथ, यूयम मतलब तुम सब। अभी यहाँ हमें यूयम की तृतीया करना है क्योंकि कर्तरी उसका कर्मणि करना है, तो उसका होगा युष्माभिः फलानि नीयन्ते। अभी नीयन्ते में बहुवचन क्यों आया, क्योंकि फलानि बहुवचन इसलिए, क्योंकि कर्मणि प्रयोग में जो क्रियापद होता है वो कर्म के अनुसार चलता है, फलानि बहुवचन इसलिए नियन्ते में बहुवचन। उसके बाद बालकेन दुग्धम पीयते, तो बालकेन दुग्धम पीयते ये कर्मणि, उसका कर्तरी करना है, तो बालकेन ये तृतीया है, उसकी प्रथमा क्या है, बालकः दुग्धम पिबति, इस तरह से। उसके बाद भक्तौ देवम नमतः, तो भक्तौ अब ये कर्तरी प्रयोग है क्योंकि कर्ता में प्रथमा है तो उसकी हमें तृतीया करना है, तो भक्तौ द्विवचन है तो हम तृतीया का भी द्विवचन करेंगे क्योंकि हमें वचन चेंज नहीं करना है, सिर्फ विभक्ति चेंज करना है। तो भक्तों का भक्ताभ्याम देवः नम्यते। अभी देखिए देव में द्वितीया है तो द्वितीया की मतलब कर्म की प्रथमा होती है, तो देवम की प्रथमा क्या होगी, देवः और नम्यते, भक्ताभ्याम देवः नम्यते, इस तरह से हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 9, समय। समय तो सबसे आसान है, इसमें 4 मार्क हर एक को मिलते ही है, बस आपको यह स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करना है और समय पर ध्यान देना है। एक बार आप करके देखिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो चलिए अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे आप 4:30, तो 4:30 30 के लिए होता है सार्ध, सार्ध चतुर्वादने। 6:15 सपाद षड्वादने, 7 o'clock सप्तवादने, 7:30 को सार्ध सप्तवादने। उसके बाद 8:45, तो आपको यहाँ हमेशा ध्यान में रखना है, जब भी 45 रहेगा तो आपको क्या करना है, पादोन लेना है और एक नंबर आगे वाला लेना है। जैसे यहाँ 8 है तो 8 का आगे वाला क्या है, 9, तो पादोन नववादने। तो इस तरह से आपको हमेशा ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 10, आपको यह फिलिंग the blank से मतलब अव्यय के द्वारा आपको सेंटेंस पूरा करना है। तो चलिए आप पहले कीजिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ।
विद्वांसः श्वः अत्र आगमिष्यन्ति। तो देखिए श्वः मतलब टुमारो, तो टुमारो मतलब आने वाला दिन, तो विद्वांसः मतलब विद्वान लोग कल आएंगे, अत्र मतलब यहाँ, यहाँ कल आएंगे, इस तरह से। दूसरा, इदानीं तत्र वर्षाकालः अस्ति। इदानीं मतलब अब, तत्र मतलब वहाँ, वर्षाकालः मतलब बारिश का मौसम है। थर्ड, समुद्रे वृष्टिः वृथा भवति, समुद्र पर बारिश व्यर्थ ही होती है। कुक्कुरः उच्चैः शब्दं करोति, कुत्ता जोर से शब्द करता है मतलब जोर से भौंकता है। उसके बाद भवान पुस्तकम कुतः कृतवान मतलब आपने पुस्तक कहाँ से खरीदी, कुतः मतलब कहाँ से। नेक्स्ट, अधुना कुत्रापि मा गच्छ, अधुना मतलब अब, अब कहीं भी मत जा। नेक्स्ट, अहम अपि तत्र गन्तुम इच्छामि, मैं भी वहाँ जाना चाहता हूँ, अपि मतलब भी। वानरः इतस्ततः कूर्दति, इतस्ततः मतलब यहाँ वहाँ या इधर उधर, मतलब बंदर यहाँ वहाँ कूदता है। तो यदि आपको मीनिंग समझ में आता है तो आप ये आसानी से कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ आपको अशुद्ध सेंटेंस दिया है, उसको शुद्ध करना है, मतलब गलत सेंटेंस को सही करना है। तो चलिए पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो क्वेश्चन 1, दिव्यानंदः फलम खादामि, ऐसा है तो खादामि के जगह पर आएगा खादति। हमेशा ध्यान में रखना है, जब भी कर्ता यदि नाउन रहेगा, कोई भी नाउन कोई भी सर्वनाम रहेगा तो आपको वहाँ प्रथम पुरुष यूज करना है, तो दिव्यानंदः। और जब भी मध्यम पुरुष रहेगा तब त्वम युवाम यूयम आपको यूज करना है, और जब भी उत्तम पुरुष रहेगा तब आपको अहम आवाम वयम यूज करना है। तो ये ध्यान में रखना है। अभी त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम ये भी सर्वनाम है, मगर वो फिक्स किए गए हैं, तो इसलिए ये दो छोड़कर बाकी कोई भी सर्वनाम हो तो वहाँ आपको प्रथम पुरुष ही यूज करना है। उसके बाद राजेंद्र पाठम पाठयन्ति, देखो पाठयन्ति बहुवचन है और राजेंद्र एक वचन है। जब कर्ता यदि एक वचन में रहेगा तो क्रियापद भी एक वचन में रहेगा, तो राजेंद्र एक वचन में इसलिए क्रियापद भी एक वचन में, पाठयति। दूसरा, मुकेशः उन्नतम अस्ति। अभी देखिए ये विशेषण विशेष है, उन्नतम मतलब बड़ा ऊंचा, तो मुकेश कैसा है, ऊंचा है बड़ा है, तो मुकेश पुल्लिंग शब्द है इसलिए उन्नतम भी पुल्लिंग जाएगा, क्योंकि विशेषण विशेष्य में एक विभक्ति एक वचन एक लिंग होता है, तो उन्नतम का पुल्लिंग उन्नतः। उसके बाद सुरेश महोदया श्वः न आगच्छत। तो देखिए यार श्वः मतलब टुमारो, मतलब सुरेश महोदय कल नहीं आएंगे, ऐसा उसका मीनिंग होना चाहिए। आगच्छत मतलब लंग लकार, श्वः यूज किया टुमारो के लिए, श्वः मतलब टुमारो और आगच्छत लंग लकार, तो ये मैच नहीं हो रहा है इसलिए वो गलत है, इसलिए हम यहाँ फ्यूचर यूज करेंगे आगमिष्यति। तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है कि कौन सा लकार यूज करना है, क्यों यूज करना है। यदि आपको मीनिंग समझ में आ रहा है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी।
अब हम खंड घ समझ लेते हैं। यहाँ आपको सीन पैसेज की ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। जो भी चैप्टर है आप मीनिंग के साथ पढ़िए तो आपको उसका फ़ायदा होगा। और यदि आपको क्वेश्चन का मीनिंग समझ में नहीं आया तो आप सिमिलर वर्ड देखिए तो आपको आंसर मिल जाएगा। जैसे क्वेश्चन 1, एक पदेन उत्तर, तो वन वर्ड में लिखना है, केवलम प्रश्न द्वयम, दो ही लिखना है। कह क्षेत्र कर्षणम कुर्वन् आसीत्, मतलब कौन खेती जोत रहा था, तो उसका आंसर क्या है, कृषक। देखिए हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया है। कह हलम उड्वा गंतुम अशक्तः क्षेत्रे पपात, मतलब कौन हल को लेने में असमर्थ था और नीचे गिर गया, तो उसका आंसर है ऋषभः। तो देखिए हमने उसे ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है। कह क्रुद्ध आसीत, कौन गुस्से वाला था, मतलब कौन गुस्से में था, तो उसका आंसर है कृषिवलः। क्वेश्चन 2 मतलब ब, पूर्ण वाक्येन उत्तर, तो आपको यहाँ पूरे सेंटेंस में आंसर लिखना है। तो पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। चलिए अब हम फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सुराधिपः किम अपृच्छत्, मतलब सुराधिप मतलब इंद्र ने क्या पूछा, तो उसका आंसर आप देखिए हमने उसे हाईलाइट किया गया है, वो रेड कलर से हाईलाइट किया है, तो आपको उसका आंसर मिल जाएगा कि वो पूछता है अयि शुभे किमेवं रोदिषि उच्यतामिति, इस तरह से वो पूछता है। सेकेंड ख नंबर, मातुः सुरभेः नेत्राभ्याम अश्रूणि किमर्थम आविरासन, मतलब माता सुरभि के आंखों में से आंसू क्यों आए, तो ऐसा वो क्वेश्चन का मीनिंग है। यदि आपको क्वेश्चन का मीनिंग समझ में नहीं आ रहा है तो सिंपल है, जो मैं बार बार वही बता रहा हूँ, इसलिए हम वो स्पीड में जा रहे हैं। आप सिमिलर वर्ड देखिए और वो आंसर लिख दीजिए। जैसे हमने ब्लू कलर से हाईलाइट किया गया है, भूमौ पतिते स्वपुत्रं दृष्ट्वा सर्वधेनूनां मातुः सुरभेः नेत्राभ्याम अश्रूणि आविरासन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर स मतलब 3 नंबर का, तो आपको पैराग्राफ पढ़कर यहाँ आपको आंसर देने हैं, क्या कहते हो। फर्स्ट क्वेश्चन, अनेकवारम इत्यस्य किम पर्यायपदम गद्यांशे प्रयुक्तम। अनेकवारम इसका हमें पर्यायपद ढूंढना है, वो भी गद्यांश में, तो उसके लिए आपको थोड़ा मीनिंग पर ध्यान देना है। तो अनेकवारम इसका सिमिलर वर्ड क्या है, बहुवारम, मतलब बहुत बार, ऐसा उसका मीनिंग होता है। क्वेश्चन 2, अपृच्छत इति पदस्य कर्तृपदम किम, तो हमें यहाँ कर्ता ढूंढना है, कर्तृपद मतलब सब्जेक्ट, अपृच्छत का हमें कर्ता ढूंढना है। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कर्ता हमेशा प्रथम विभक्ति में रहता है। तो अपृच्छत पहले उसे ढूंढेंगे, ताम अपृच्छत हमने ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है, तो वह अपृच्छत है, तो उसका कर्ता उसी के आसपास होगा, तो सुराधिप प्रथम विभक्ति में है, तो उसका आंसर मिल गया सुराधिप। और देखिए ऑप्शन में वृष मिल रहा है, कृषक मिल रहा है, तो इसलिए हमें पहले वो शब्द देखना है, वो क्रियापद देखना है कौन से जगह पर है, उसके पहले वो शब्द है या नहीं है, इनके बारे में हमें सोचना है, तभी हमें सही आंसर मिल सकता है। क्वेश्चन 3, वृषभम इति पदस्य किम विशेषण पदम गद्यांश प्रयुक्तम। तो यहाँ हमें वृषभम का विशेषण ढूंढना है। तो मैं एक सिंपल आपको तरीका बता देता हूँ, यदि आपको मीनिंग समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, विशेषण और विशेष्य कैसे पहचानोगे? तो सबसे पहले वो एक विभक्ति एक वचन एक लिंग में होते ही है। दूसरी बात, यदि आपको विशेषण पहचानना है तो कैसे पहचानोगे? तो विशेषण हमेशा पहले रहता है और विशेष्य बाद में रहता है। ऐसा लगभग 80-90% हो जाता है। मगर आपको ये ट्रिक कब यूज़ करना है? जब आपको मीनिंग समझ में नहीं आ रहा है तब, मतलब विशेषण पहले और विशेष्य बाद में। तो हम वृषभम का पहले वृषभम शब्द ढूंढते हैं, तो देखिए दुर्बलम, तो हमने उसे ब्लू कलर से हाईलाइट किया गया है दुर्बलम को, और देखिए वृषभम, तो वृषभम ये विशेष है और उसके पहले दुर्बलम विशेषण आ रहा है। तो ये लगभग ऐसे होता है 80-90%। तो विशेषण हमेशा पहले रहता है और विशेष्य बाद में रहता है। यदि आपको ऐसे पूछा जाता कि दुर्बलम इत्यस्य विशेष्यम किम, तो दुर्बलम के बाद जो रहेगा वो विशेष्य, मगर ये 80-90%। क्वेश्चन नंबर 4, कृषिवलः इति पदस्य किम क्रियापदम गद्यांशे प्रयुक्तम। मतलब कृषिवल का आपको क्रियापद ढूंढना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कृषिवल शब्द ढूंढना है। तो देखिए हमने मरून कलर से हाईलाइट किया गया है अकरोत, और उसके पहले देखो आप कृषिवल शब्द आपको मिल रहा है, तो मतलब उसके बाद आपको क्रियापद मिल जाएगा। तो उस पूरे सेंटेंस में अकरोत एक ही क्रियापद है। और हमेशा क्या करना है आपको ध्यान रखना है, कर्ता यदि एक वचन में तो क्रियापद भी एक वचन में रहेगा, कर्ता बहुवचन में तो क्रियापद भी बहुवचन में रहेगा। तो कृषि वाला एक वचन में, इसलिए अकरोत एक वचन में, तो उसका हुआ क्रियापद। अवर्तत पपात, ये जो ऑप्शन है उसके दूसरे, ये तो उस लाइन में कहीं दिखते ही नहीं है, तो इसलिए वो तो नहीं है। आपको इस तरह से मैच करते रहना है तो आपके सही आंसर बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, यहाँ आपको एक श्लोक दिया जाएगा और उसे पढ़कर आपको आंसर देना है। तो चलिए सबसे पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो चलिए एक पदेन उत्तर, तो वन वर्ड में आपको आंसर देना है। मनुष्य आत्मने कियन्ति सुखानि इच्छति, मतलब मनुष्य खुद के लिए कितने सुख चाहता है, तो उसका आंसर है प्रभुतानि, हमने मरून कलर से हाईलाइट किया गया है। तो वही आपको ट्रिक आजमाना है, सिमिलर वर्ड देखो, आंसर लिखो और मीनिंग समझ में आ रहा तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। सेकेंड, नरः केभ्यः अहितम कर्म न कुर्यात्, इंसान किनके लिए अहित कर्म नहीं करने चाहिए, मतलब इंसान को दूसरों के लिए अहित कर्म नहीं करने चाहिए, परेभ्यः मतलब दूसरों के लिए गलत काम नहीं करना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन, कीदृशम कर्म न करणीयम, कैसा काम नहीं करना चाहिए, तो देखिए हमने उसे ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया, न कुर्याद अहितम कर्म, मतलब कैसा काम नहीं करना चाहिए, अहितम गलत काम नहीं करना चाहिए। तो इसके बाद क्वेश्चन 2, मतलब पूर्ण वाक्य उत्तर, तो आपको यहाँ पूरे सेंटेंस में आंसर देना है। और श्लोक का आंसर सही करने के लिए आप क्या कीजिए, जितने भी श्लोक के चैप्टर्स है उनके मीनिंग के साथ अच्छी प्रैक्टिस कीजिए, उनका मीनिंग समझ लीजिए, उस श्लोक को क्या कहना है क्यों नहीं, क्योंकि तभी आपको इनके सही ढंग से आंसर लिखने आ सकते हैं। सबसे पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। पहला क्वेश्चन, कह परेभ्यः अहितम कर्म न कुर्यात्, कौन दूसरों के लिए अहित कर्म नहीं करना चाहिए, मतलब किसे दूसरों का हित काम नहीं करना चाहिए, तो उसका आंसर हमने रेड कलर में लिखा है क का, यह आत्मन श्रेय प्रभुतानि सुखानि च इच्छति सह परेभ्य अहितम कर्म न कुर्यात्। मतलब हमने क्या किया है, वो जो श्लोक है उसका अन्वय के साथ एक सेंटेंस बना दिया है, मतलब जो खुद का कल्याण चाहता है उसे दूसरों का हित, दूसरों का बुरा नहीं करना चाहिए। सेकेंड क्वेश्चन, परोपकारेण कस्य श्रेयः भवति, मतलब परोपकार से किसका कल्याण होता है? तो उसका आंसर हमने ब्लू कलर में दिया है, परोपकारेण आत्मनः श्रेय भवति, परोपकार से खुद का कल्याण होता है। उसके बाद क्वेश्चन 3, स निर्देशानुसारम उत्तर, तो मतलब आपको जैसा निर्देश दिया है उसके जैसा करना है। तो पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। क्वेश्चन 1, यह इति कर्तृपदस्य क्रियापदम किम, मतलब यह इस कर्तृपद का क्रियापद क्या है? यह मतलब जो, अब यह एक वचन में देखो, अभी श्लोक में देखो हमने उसे ब्लू कलर से हाईलाइट किया गया, यह इच्छति, तो आसपास ही क्रियापद मिल गया है, तो ज़्यादा ढूंढने की जरूरत ही नहीं। इच्छति तो उसका क्रियापद क्या है? इच्छति हुआ। ओके, और कुर्यात अन्यत किमपि, तो ये तो है ही नहीं, कुर्यात कहाँ है? लास्ट लाइन में है, न कुर्यात तो यहाँ आ गया। तो वही ऐसा ही हमें ढूंढना है, आसपास ढूंढना है, आंसर हमें मिल जाता है। सेकेंड क्वेश्चन, अहितम कर्म अनयोः पदयोः किम विशेष्य पदम। अहितम कर्म, ये इन दो शब्दों में, अनयोः पदयोः का अर्थ होता है इन दो पदों में, इन दो शब्दों में कौन सा विशेष्य है? तो जैसे मैंने बताया था वही ध्यान में रखना है, पहले विशेषण बाद में विशेष्य। तो अहितम कर्म, इसमें दूसरा शब्द क्या है? कर्म है, और पहला क्या है? अहित है। तो अहित जो पहला रहेगा वो विशेषण, मतलब अहित हुआ विशेषण और कर्म हुआ विशेष्य, तो मिल गया उसका आंसर कर्म। तो इस तरह का भी आप लॉजिक लगा सकते हो। क्वेश्चन 3, कल्याणम इत्यस्य पदस्य कः पर्यायः श्लोके प्रयुक्तम। तो आपको यहाँ पर्यायवाची शब्द ढूंढना है, सिमिलर वर्ड ढूंढना है, तो उसके लिए आपको कल्याणम का मीनिंग पता होना चाहिए, श्लोक का भी मीनिंग पता होना चाहिए। ओके, तो कल्याणम मतलब कल्याण, भला, और उसके लिए क्या शब्द है? श्रेयः। तो ओके, इस तरह से। क्वेश्चन 4, निजेभ्यः इत्यस्य किम विलोम पदम श्लोके प्रयुक्तम। तो आपको यहाँ विलोम पद अपोजिट वर्ड ढूंढना है, तो उसके लिए निजेभ्य का मीनिंग पता होना चाहिए। निजेभ्य मतलब खुद के लिए, तो उसका अपोजिट क्या है? परेभ्य, दूसरों के लिए, इस तरह से। क्वेश्चन नंबर 14, यहाँ आपको नाट्यांश है, उसे देखकर क्वेश्चन आंसर करना है। तो सबसे पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ। चलिए क्वेश्चन 1, एक पदेन उत्तरता, वन वर्ड में आपको आंसर देना है। केवलम प्रश्नद्वयम, केवल दो ही। क्वेश्चन 1, काकः पिकम किम कथयित्वा संबोधयति, मतलब कौवा कोयल को क्या कहकर संबोधित करता है? तो उसका आंसर है रे परभृत। यदि आप देखोगे कि हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, तो सबसे पहले आपको डायलॉग देखना है, का कह रे परभृत, वो कोयल को बोल रहा है, मतलब वो संबोधित कर रहा है, तो इस तरह से आपको देखना है। क्वेश्चन 2, कह आत्मानं पक्षी सम्राट मन्यते, मतलब कौन खुद को पक्षी सम्राट मतलब पंछियों का राजा मानता है? तो देखिए हमने ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है, पक्षी सम्राट का कह, वो कौवा खुद कह रहा है कि मैं पंछियों का राजा हूँ, तो कौवा कह रहा है, इसलिए उसका आंसर होगा का कह। उसके बाद क्वेश्चन 3, वानरः कुत्र आरोहति, मतलब वानर कहाँ चल रहा है? तो उसका आंसर क्या है? वृक्षोपरि। तो आप देखोगे हमने पिंक कलर से हाईलाइट किया गया है, वृक्षोपरि आरोहति। तो इस तरह से आपको देखना है। उसके बाद ब पूर्ण वाक्य उत्तर, तो पूरे सेंटेंस में आपको आंसर देना है। एक बार आप करके देखिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। पहला क्वेश्चन क, काकः किम वदति, कौवा क्या बोलता है?
तो आपको यहाँ क्या करना है, जो कौवे का डायलॉग है वो पूरा लिख देना है। का कह रे परभृत अहमेदि तव संततिम, इस तरह से वो पूरा लिख देना है। उसके बाद क्वेश्चन ख, सिंह किम वदति। तो आपको यहाँ क्या करना है, सिंह का जो डायलॉग है वो पूरा लिख देना है। भोहो गज, सिंह का डायलॉग, भोहो गज माम अपि एवं एव अतुदन एते वानराः, इस तरह से उसने बोला है, तो वही आंसर उसका बन जाता है। क्वेश्चन 3 नंबर का क्वेश्चन पहले आप करके देखिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। तो चलिए अब मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन, नाट्यांशे आरोहति इति क्रियायाः कर्तृपदं किम। तो आरोहति का आपको कर्ता ढूंढना है, कर्तृपद मतलब कर्ता, सब्जेक्ट ढूंढना है। तो सबसे पहले आरोहति ढूंढेंगे। तो देखिए आरोहति हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, उसका कर्ता कौन है, वानरः, उसे भी हमने रेड कलर से हाईलाइट किया गया है। तो आरोहति मतलब कौन चढ़ रहे हैं, तो है वानर, बंदर पेड़ पर चढ़ रहे हैं। सेकेंड, करुणापरः काक इत्यत्र विशेष्यम पदम किम, मतलब आपको यहाँ विशेष्य ढूंढना है। तो सिंपल नियम जैसे मैंने बताया था कि विशेष्य बाद में होता है, विशेषण पहले होता है। तो विशेष्य क्या है फिर, काकः, इस तरह से उसका आंसर भी मिल जाता है। क्वेश्चन 3, नाट्यांशे दुर्बलम इत्यस्य किम विलोम पदम प्रयुक्तम, मतलब दुर्बलम का आपको विलोम पद अपोजिट वर्ड ढूंढना है। तो उसके लिए आपको दुर्बलम का मीनिंग पता होना जरूरी है। दुर्बलम मतलब वीक, तो उसका अपोजिट क्या होगा, बलशाली, शक्तिशाली, तो उसका आंसर होगा बलशाली। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा मीनिंग पर भी ध्यान देना है। क्वेश्चन 4, वानराः इति कर्तृपदस्य क्रियापदं गद्यांशात् चित्वा लिखत, मतलब वानरा इस कर्तृपद का आपको क्रियापद ढूंढना है। तो वानराः बहुवचन में मतलब कर्ता बहुवचन में, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, क्रियापद भी बहुवचन में रहेगा। तो देखिए पालयामि ये उत्तम पुरुष एक वचन है, और उत्तम पुरुष का पता है अहम आवाम वयम के लिए। आरोहति ये प्रथम पुरुष एक वचन है और वानराः बहुवचन है, तो बचा हुआ क्या है, अतुदन, लंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन अतुदन, तो कर्ता बहुवचन में तो क्रियापद भी बहुवचन में। तो आपको यहाँ पैराग्राफ में भी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती है, यदि आपको इस तरह से भी आप सोचोगे तो। वानरा बहुवचन इसलिए अतुदन भी बहुवचन। और फिर भी आप देख सकते हो हमने ग्रीन कलर से हाईलाइट किया गया है अतुदन एते वानराः, मतलब ये वानर परेशान कर रहे हैं। तो यदि आपको मीनिंग पता चल गया है तो ये सब आपको आंसर मिल जाते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 15, ये प्रश्न निर्माण है। वो प्रश्न निर्माण के ऊपर हमने काफ़ी वीडियो बनाए हैं, आप वो देख सकते हो। तो चलिए अब हम प्रश्न निर्माण करते हैं। तो पहला क्या है, पक्षी नाम। तो प्रश्न निर्माण में आपको किम सर्वनाम याद चाहिए। पक्षी नाम षष्ठी बहुवचन है, इसलिए किम का भी षष्ठी बहुवचन केशाम, पुल्लिंग तो पुल्लिंग, ओके, पक्षी नाम पुल्लिंग है इसलिए केशाम भी पुल्लिंग। क्वेश्चन 2 ख नंबर, व्यायामं कुर्वतः विरुद्धं भोजनम अपि परिपच्यते, मतलब व्यायाम करता हुआ जो आदमी है वो गलत भोजन, विरुद्धम भोजन मतलब गलत भोजन भी पचा लेता है। तो विरुद्धम तो कैसा भोजन, तो कैसा मतलब कीदृशम, तो विरुद्धम नपुंसक इसलिए कीदृशम का भी नपुंसक। और ध्यान में रखना है जब भी विशेषण रहेगा तो आपको कीदृश यूज करना है। पुल्लिंग है तो कीदृश, स्त्रीलिंग है तो कीदृशी और नपुंसक है तो कीदृशम। यहाँ विरुद्धम नपुंसक है इसलिए कीदृशम। आप एक बार वो वीडियो देख लीजिए प्रश्न निर्माण का, तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। ग, सुराधिपः ताम अपृच्छत्, सुराधिप प्रथम विभक्ति एक वचन है तो इसलिए वहाँ कह आ गया। नेक्स्ट, सह भारवेदनया क्रंदति स्म, भारवेदनया तृतीया एक वचन और स्त्रीलिंग शब्द है इसलिए कया, किम का भी स्त्रीलिंग तृतीया एक वचन कया। उसके बाद प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः राजानः प्रतिप्रियम इच्छन्ति, तो राजानः ये क्या है, प्रथम विभक्ति बहुवचन है, तो किम का भी प्रथम विभक्ति बहुवचन कह कौ के, राजा शब्द पुल्लिंग इसलिए पुल्लिंग का कह कौ के, तो के आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16, यहाँ आपको अन्वय करना है और अन्वय करने के लिए आपको कम से कम श्लोक का मीनिंग पता होना चाहिए, तभी आप उसे ठीक तरह से अरेंज कर सकते हो। अन्वय मतलब होता क्या है कि जो श्लोक होता है उसको सही ढंग से रखना है, तो यह आपको ऑप्शन होते हैं और आपको मीनिंग के जैसे मीनिंग आपको जिस तरह से मीनिंग समझ में आया है उस तरह से उन्हें रखते जाना है। तो चलिए मैं हर एक का अन्वय पढ़ लेता हूँ। नित्यं व्यायामं कुर्वतः जनस्य विदग्धम अविदग्धम वा विरुद्धम च अपि भोजनम निर्दोषम पच्यते। इस तरह से उसका अन्वय है। तो मीनिंग क्या हो रहा है, नित्यम व्यायामम कुर्वतः मतलब नित्य मतलब हमेशा व्यायाम करते हुए इंसान का, जन से इंसान का, विदग्धम अविदग्धम पका हुआ और जो पका हुआ नहीं ऐसा, विरुद्धम च अपि भोजनम ऐसा गलत खाना भी सही खाना भी, निर्दोषम पच्यते मतलब बिना नुकसान के पच जाता है, मतलब उसे कोई तकलीफ नहीं होती है। उसके बाद श्लोक नंबर 2, तो मैं अन्वय पढ़ लेता हूँ पहले। आलस्यमी मनुष्याणां शरीरस्थः महान रिपुः अस्ति, उद्यम समः बंधु न अस्ति, यम कृत्वा मानवः न अवसीदति। मीनिंग क्या है कि आलस्यमी मनुष्याणां शरीरस्थ मतलब आलस मनुष्य का शरीर में बैठा हुआ एक महान शत्रु है। उद्यम सम मतलब मेहनत जैसा कोई बंधु नहीं, भाई नहीं, रिश्तेदार नहीं है, जिसे करके यम कृत्वा जिसे करके मनुष्य न अवसीदति नष्ट नहीं होता है। अन्वय के लिए ही अथवा मतलब और होता है जिसमें आपको भावार्थ लिखना है। भावार्थ मतलब अलग कुछ नहीं होता है, अन्वय की तरह होता है, बस शब्द अलग होते हैं। अन्वय में क्या होता है, जब आप श्लोक का अन्वय करते हो तब सेम आपको शब्द वहाँ दिए जाते हैं, मगर भावार्थ में ऐसे नहीं होता है। भावार्थ में वो जो शब्द होते हैं उनके सिमिलर मीनिंग वाले शब्द आपको वहाँ मंजूषा में दिए जाते हैं, जो आपको सही पहचान कर आपको आंसर लिखना होता है। तो चलिए आप इसे करके देखिए। तो चलिए अब मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। तो आपको क्या करना है, यदि आपको मीनिंग समझ में आ रहा है तो ये आप ये भावार्थ कीजिए, नहीं तो अन्वय कीजिए। गुणवान जनः एव गुणानां महत्वं जानाति, मतलब गुणवान आदमी ही, मनुष्य ही गुणों का महत्व जानता है। गुणहीनः गुणानां महत्वं न अवगच्छति, और जिसके पास गुण नहीं होते हैं वो गुण का महत्व नहीं जानता है। तथा उसी तरह से बलवान जनः बलस्य महत्वं जानाति, जो बलवान होता है वो बल का महत्व जानता है, परंतु दुर्बलः बलस्य महत्वं न अवगच्छति, परंतु दुर्बल जो वीक आदमी होता है वो बल का, शक्ति का महत्व नहीं जानता है। वसंत ऋतोः महत्वं कोकिलः एव सम्यक अवगन्तुं शक्नोति, वसंत ऋतु का जो महत्व है वो सिर्फ कोयल को पता होता है, न तो काकः कौवे को नहीं। एवं एव इसी तरह से गजः सिंहस्य पराक्रमस्य महत्वं जानाति, मतलब हाथी ही शेर के पराक्रम का महत्व जानता है। मूषकः तस्य शौर्यम अवगन्तुं न शक्नोति, मूषकः मतलब चूहा उसके शौर्य को नहीं जान पाता है। तो आपको यदि मीनिंग समझ में आ रहा है और जो मंजूषा में शब्द यदि वो समझ में आ रहे हैं तो आप भावार्थ कर सकते हो, क्योंकि भावार्थ में एक श्लोक का यदि भावार्थ करोगे तो आपको 4 मार्क मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, यहाँ आपको घटनाक्रम है। तो घटनाक्रम में आपको क्या करना है, आपको स्टोरी पता होनी चाहिए, हर एक चैप्टर की आपको स्टोरी पता होनी चाहिए, तभी आप घटनाक्रम अच्छी तरह से कर सकते हो। इसलिए आप थोड़ा सा चैप्टर पर ध्यान दीजिए तो आपको यहाँ 4 मार्क मिल सकते हैं। तो हमने यहाँ आपको एक दिया है, तो आप क्या कीजिए, एक बार सॉल्व कीजिए, उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ। तो अभी देखिए हमने उसके आंसर दिए हैं। तो आंसर जब दोगे तो आपको घटनाक्रम का कोई नंबर फॉलो नहीं करना है, पूरे नए नंबर देना है। जो आपको पहला लगता है उसे पहला नंबर देना है, जो दूसरा लगता है उसे दूसरा देना है। क्वेश्चन पेपर का जो घटनाक्रम का नंबर है वो कोई फॉलो नहीं करना है, जैसे हमने यहाँ दिए है। तो बुद्धिमती पुत्रद्वयेनोपेता पितुर्गृहं प्रति चलिता। तो जिस तरह से हमें स्टोरी लग रही है, मतलब चैप्टर में जैसा है उस तरह से हमें उसी सीक्वेंस से सेंटेंस रखना है। तो सबसे पहले क्या होता है कि वो बुद्धिमती अपने दोनों बेटों के साथ पिता के घर निकलती है। मार्गे सा एकम व्याघ्रम अपश्यत, मतलब रास्ते में उसने एक टाइगर को देखा और उसे देखकर वो क्या बोलती है, व्याघ्रम दृष्ट्वा सा पुत्रो ताड़यन्ती उवाच। और वो टाइगर को देखकर अपने बेटों को मारती है। अधुना एकम एव व्याघ्रम विभुज्य भुज्यताम, अब क्या करो आप, एक ही टाइगर को खाओ। और फिर उसके बाद क्या होता है, व्याघ्रः व्याघ्रमारी यमिति मत्वा पलायितः। वो टाइगर ऐसे सोचता है कि शायद व्याघ्र मारी है, मतलब टाइगर को मारने वाली है, ऐसा सोचकर वो भाग जाता है। उसके बाद क्या होता है, जम्बूक कृतोत्साह व्याघ्रः पुनः काननम आगच्छत, मतलब जो सियार होता है उसके साथ वो टाइगर वापस जंगल में आ जाता है, कानन मतलब जंगल। फिर उसके बाद क्या होता है, प्रत्युत्पन्नमति ही, और फिर वो बुद्धिमती सोचती कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। वो कहती है सा शृगालम आक्षिपंती उवाच, वो शृगाल को मतलब सियार को बोलती है, तुम व्याघ्रत्रयम आनेतुम प्रतिज्ञाय एकम एव आनीतवान। और वो कहती है अपने दिमाग से कि मैंने तुझे 3 टाइगर लाने के लिए कहा था, तूने भी कहा था कि हाँ मैं 3 टाइगर हर रोज़ लेकर आऊँगा, और तू एक ही लेकर आया है। और जैसे ही ये टाइगर वो सुनता है, गलबद्ध शृगालक व्याघ्र पुनः पलायितः, और वो वापस भाग जाता है। तो इस तरह से मतलब स्टोरी जिस तरह से उस तरह से वो सेंटेंस रखना है, तो उसके लिए आपको स्टोरी पता होनी चाहिए, तो आपको इसमें 4 मार्क मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 जो लास्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको पर्यायवाची शब्द जोड़ना है। इसके लिए एक अथवा के लिए होता है, एक तो मैच the following या दूसरा है आपको सही पहचानना है। तो चलिए पहले मैच the following कर लेते हैं। पहले आप करके देखिए। अब ये चैप्टर में से आता है, इसलिए आपको चैप्टर में जो भी सिमिलर वर्ड होते हैं वो आपको पता होना चाहिए, उसके आप रिवाइज करते रहिए, तो ये आपको 3 मार्क का फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए अब मैं उनके आंसर बता देता हूँ। हिमकर, हिमकर मतलब शशि मतलब चांद, संप्रति, संप्रति मतलब अब, अधुना मतलब अब, तो उन्हें मैच करना है। तनय मतलब पुत्र और उसके लिए सिमिलर वर्ड पुत्र। पशुपति ही शिव मतलब भगवान शिव, और उसके लिए एक अथवा और होता है वो भी देख लेते हैं।
ओके ठीक है, तो ये भी कर लेते हैं। तो कांतारे, इसे अंडरलाइन किया है और उसके सिमिलर वर्ड आपको ढूंढना है। कांतारे मतलब जंगल, कांतारे मतलब जंगल में, तो उसके लिए कौन सा शब्द है? वने मतलब जंगल, सिमिलर वर्ड। उसके बाद मृजा, मृजा मतलब शुद्धिकरण, ऐसा उसका मीनिंग होता है, तो स्वच्छता, उसके लिए स्वच्छता शब्द है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन, वयसस्तु, वयसः, वयस मतलब आयु, एज, तो उसके लिए क्या शब्द है? आयुषः। उसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन है, प्रभुतानी मतलब बहुत सारे, तो उसके लिए क्या शब्द है? बहुनी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, चैप्टर भी पढ़ते रहना है, उनके जो मीनिंग है, उनके जो चैप्टर के जो मीनिंग है वो भी आपको पता होना चाहिए, तो आपको ये लास्ट क्वेश्चन के लिए फ़ायदा हो सकता है। तो इस तरह से आज हमने सैम्पल पेपर पर चर्चा की, डिस्कशन किया है, और वैसे भी हमने दो सैम्पल पेपर ऑलरेडी किए हैं, आप वो देख सकते हो। सैम्पल पेपर प्लेलिस्ट में जाकर आप देखोगे तो आपको वो मिल जाएंगे, और आगे भी चलकर हम ऐसी चर्चा करने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।